अब्यर्मा विश्वनु महिस भी काल प्रेर्णा से वेदों के अर्थों को विप्रित ही याद किये हुए थे तो प्रमात्मा कबीर जी वहां से चल पड़े के काल यहां भी पहुँच चुका है फिर भगवान सिव जी के पास गई बगवान सिव ने कहा कि रिशी जी मैं समाधिष्ट होता हूँ और बहुत उपर तक मेरी समाधी चली जाती है और जिस बात की व्याख्या आप करते हो कि वो सतलोक है कोई सच्खंड है मुझे आज तक कही भी समाधी में दिखाई नहीं दिया परमेश्वर ने कहा कि वो सच्खंड तुम्हारे इस अंड और पेंड से पार है लेकिन नहीं मानने सिव जी आब इनको परमात्मा ने जान लिया कि तो अब बुदी फिर गी इनकी नहीं मानेंगे तो अपने अत्मों इस काल भगवान ने इन अपने तीनों पुत्रों से लीलाएं करवाई और स्विम ही इनके रूप में आकर के स्विम ही ये लीला कर देता है या इनके अंदर प्रवेश करके कुछ ऐसे करम करता है जो विरमा विश्वर महेश के सतर के नहीं होते है जिस कारण से इन तेनों गुणों रजगुण बिरमा सत्गुण विश्वनु तमगुण शिवजी की महिमा पूरे बिरमांड में व्याप्त होगी पर तेक विक्ति इन से परभावित होन लगया और इनको अजरो अमर सरवेश वर परमेश वर मान लिया जैसे कोई समाधी लगाने की चेश्टा करता है समाधिस्थ होने की चेश्टा करता हठी योग करके ये काल बहुत ही जबर्दस सडीयंत रचे हुए है ये क्या करता है किसी को बिरमा के रूप मंदर शंदे लेता है समाधी दसाम है और वो कूदता फिर रहे फिरे चलांग لगाता Ay फिरे मुने भगवान पा लिया मैं भगवान पा लिया और ये बिर्माजी ही ये रजगुन बिर्माजुन के पास देवता रूप में है वो कहता है कि यही परमात्मा है ये अपने आपको छुपाए हुए है और किसी अन्य सादक को वो विश्णु जी के रूप मदरसन दे देता है जो वो हंथی योग डढ़े ढो रहा हुता है समाधी लगा रहा हुता है वो फिर ये कहता है कि ये विश्णु जी ही परमात्मा है ये ही सर्वेश्वर हैं, जगत गुरू है, परमेश्वर हैं सरब परमाज़्ों के रचईता है ये अपने आपको छुपाई हूए है सारी सिर्ष्टी के रतंहार यही है क्योंकि उपक्का गवा बन जाता है काल का समादी दसाम देखका उनसे वारता होती है जैसे सौपन में बाते हुआ करती है यश्ट से बाते हो जाती है और किसी को शिवजी रूप में दरसन दे देता है अपने पूतर शिवजी के रूप में वो फिर कहता है कि यह शिवजी ही सदासीव हैं यही अजरो अमर हैं यही काल रूपी बिरम हैं सर्वेस्वर महेस्वर मर्तून जे कालज जे इस काल ने यो नोमन सूत अज्ञान का न्यो उड़ जा रहा है इसी भरम में बिर्मा जी सोच लेते हैं मैं सर्वेश्वर हूँ मैं स्रिष्टी रस्ता हूँ सब मेरे ही आधीन है उदर से विष्णु जी उसी किसी रिसी के कहने से ये समान बैठता है कि मैं ही सर्वेश्वर हूँ और इसी कारण से इन और नों का युद्ध हो गया एक बार पर रहमा जी गया विष्णु जी के पास क्योंकि एक दो रिसी ना आका उसका पंप मार दिये कि आपी सर्वेश्वर हो आप सम्ट्र रचनहार हो आप स्षिष्टी के करता हो मैंने पर्तेक्षद देखा है तो बिरमाजी मैं फूक बरगी वह चलपड़ा महां से श्री विष्णु जी को ये दिखाने के लिए कि मैं श्रिष्टी रचनहार हुँ अब विष्णु जी से सया पर लेटे थे, लक्समी जी वाँ बैठी थी, उनके सारे अनुचर सेवक, गुरुड़ा दीवाँ बैठे थे, बिर्मा जी जाकर खड़ा हो गया क्योंकि तो टीटी बढ़ रहा था, और विष्णु जी वैसे, अपने आपको यह समझ रेक मैं उसर आओ भगत नहीं की, बिर्मा जी की विष्णु जी ने, तो बिर्मा जी कहता है, ओ पूत्र, देख मैं तेरा बाप आया हूँ, और तू एक सैतान की तरह, एक कृत घनी की तरह, तू मेरा सत्कार नहीं कर रहा है, विष्णु जी कहते हैं, के तेरा मुँ ये बांका क्यों हो तू मेरा पूत्र है, मैं तेरा बाप हूँ, तू मेरी नाभी कमल से उत्पन हुआ है। अब इस बात पह के मैं तेरा बाप हूँ, वो गुट बाज गया तो नहीं बगवाना का, बर मा और विष्णु का, और पुन्यात्मा ओ आमिन पुज्या करते, इनकी बुधी का सत्र तो चौथी कख्या के बालक जैसा है, ऐसा इनका व्योहार है। तीसरी चौथी कख्या के बच्चे लड़ते हैं, अज्धापक के पास जाते हैं, अज्धापक जी पूछते हैं, क्यों बेटा क्यों लड़ रहे थे। एक कहता जी, यूनो बोला मैं तेरा बाप है। वो सतर के बगवान थे, जिनकी आप पूजा करके मोक्स की इंतजार करते थे और अपना कुछ आचन सुधार ना चाहते थे। इसलिए समाज बिगड़ गया कती है। नास्तिक होता जा रहा है। तो पुनात्माव आपको परमान दिखाते हैं कि विर्माविष्णों महिस की कैस लड़ाई हुई। यह देखिएगा शिव महापराण इंदी टीका सहित भाग एक। इसमें संस्कृत भी साथ है। क्योंकि इंदी टीका करने वालों ने केवल अपने हिसाब की बातें अनुआद में लेली बाकी छोड़ दी। शिरी शिव महापराण विद्या वारिधी प परकासन बंबई इतने हैं। अब विद्वेषवर सहिता आपको दिखाते हैं। यह देखिएगा। यह है विद्वेषवर सहिता सिव पराण। यह ग्यारा प्रश्ट पे विद्वेषवर सहिता भाग एक अज्जायच है। नंदी केश्वर बोले जो भगवान सिव के वह नंदी केश्वर बोले, हे योगिंदर, आगे एक समय विश्णु भगवान से सयापर, अपने गरुण आदी पारसदों से सैयोक्त, लक्षमी सहीत सैन करते थे, उसी समय, देखिए इनके, पॉंपने उमारा करते हैं इसी, बिरम ग्यानियों में स्रेष्ट बिरमाजी, और फिर इसके वचन देखियों, बिरम ग्यानियों में स्रेष्ट बिरमाजी, अपनी इच्छा से वहां आए, विश्णु जी के पास, सब परकार से सुन्दर सेज पर सैन करते हुए, कमल लोचन विश्णु जी से पूछने लगे बिरमाजी, तुम कौन हो, यह बिरम ग्यानियों नहीं पता तुम कौन है, तुम कौन हो, जो मुझे देखकर अभिमानी पुरस के समान सैन करते हो, अभिमानी विक्ति कितना तुम लेटे हुए हो, यह वत्ष, यह बेटा, उठो, बिरमाजी करें विश्णु जी को, यह बेटा, उठो, देखो, देखो, मैं तुम्हारा स्वामी आया हूँ, तेरा मालिक आया हूँ, आये हुए, गुरु को देखकर जब्मान करता है, उस द्रोही मूड का प्रैस्चित होना उचित है, यह सुनकर विश्णु जी के अंतरमत करोध हुआ, लेकनों प्रत लोग दखावा, सांत रही, अंदर छो उठी गया, परन्तु बाहर से सांत रही, और बोले, हे वत्ष, हे बेटा, तुम्हारा मंगल हो, बैठो, इस आसन पर विराजो, बाहर, मारे देव ताओ, इस समय तुम्हारा नेतर कुटिल और मुख, बकर क्यों हो रहा है, यानि तु गुसा क्यों कर रहा है, ते डियाँ करकर, ते ओड़ी गेर रहा, बिर्मा जी बोले, हे वत्ष, विश्णू, हे बेटा, विश्णू, तुमको समय के परभाव से अभिमान है, ये पूत्र, मैं तुम्हारा रक्सक और जगत का, पिता मैं हूँ, विश्णू जी बोले, ये है तो सब जगत मुझ मैं सतीत है, तुम चोर के समान किस परकार अपना कहते हो, तुम मेरी नाभी कमल से उत्पन हुए हो, इस से मेरे पूत्र हो, मुझे पूत्र कहना विर्था है, नंदी के स्वर बोले, इस परकार ब्रमा विश्णू दोन्नों ही रजोगुन मुगद होकर विवाद करने लगे, मैं स्रिष्ट हूँ, मैं स्वामी हूँ, ऐसा कहकर एक दूसरे को मारने की इच्छा से युद्ध करने में उत्सुख होगे, इवागे देखिए, और देवता होगे शरीतर, वो तर लड़न लाएगे दोन्नों जड़े, और और देवता आकास से, और उनको शाबा सीधे है, तब संपूर्ण देवता विमान में बैठकर, उस महा अद्बुत युद्ध देखने को चले आए, और आकास में उनके उपर फूल बर्षाणे लगे, एक शाबास लड़ो, है शाबास, जुकर जोटे लड़ा करें कई बगामा में, और किल कि जिया कर, हाँ, हाँ, तो नो कहा है, उपर वो देवता मारे फेरिनों के, है शाबास, फूल बर्षाणे कर जो काम, जबकि पुन्यातमाओ, अभी न देवता कवा, या बालक कहें, देवता थे तो वहाँ आते हैं, उनका बीच में खड़े हो जाते हैं, प्रभूओ, यदि आप ही ऐसा चरीतर करोगे, तो और हमारे जैसों का क्या हाल होगा, आप ऐसा ना करो, उनका बीच बचाओ करना चाह ये था, और वो फूल बरसा होने होगा है, स्यावाज कर दोगा होने, अप उन्यातमाओ, प्रमातमा के ग्यान की रोसनी में, आज हमें दिखन लगया, नितामभी इस अग्यान के आधार से, इस काल के लोक में, इस बबूल के बन को, बबूल के बन को हम बाग समझ कर घूम रहे थे कि साइद कहीं कोई आम मिल जावे है, यानि कोई सुख पराप्त हो, सुपने में भी नहीं, यहां सुख नाम की चीज नहीं, आप सुख से ऐ परिचित हो, प्रमातमा बताते हैं, कि बारू बूरा जान चाटत हो रही, अब संकेत मतेरा पुन्यातमाओं को इतना ही क काफी है, कि तुम यहां सुख मान कर इस जैसे कोई बूरा जान कर रही खा रहा हो, रही, जैसे जमीन के अंदर, जो खराब जमीन हो जाती है, जिसमें रही लग जाती है, उसमें सफेद सफेद उसके उपर एक बूरा जैसा ही, एक बुरा दासा होता है, उसको रही बोलते ह अब क्या कहते हैं कि तुम बूरा जान चाटत हो रही अब जिसने बूरा ना खाई तो रही ये मिला जान देखा वही रही जान देखा वही वो नमक तो यही मान लिया कि यही होगा वो बूरा अब प्रमात्मा कहते हैं तुम जैसे किसी का संतान नहीं वो नो सोचे है बगवान संतान हो जा सुखी हो जाओंगा संतान हो पूछ लिए उस पर कितना सुखी हो जिसके पास पैसा नहीं है वो नो सोचे है बगवान पैसा हो जा मैं सुखी हो जाओंगा पैसे और न पूछ ले जा सोपने मैं सुख होते हैं सो अपने में सुख नहीं पैसे वाले ने तो अपने आत्माओ कोई दों का में राजा बन जाओं मंत्री बन जाओं मुख्य मंत्री बन जाओं सुख ही हो जाओंगा सुख तो आस पास भी कोई ना उन कहते है सोपने में भी सोख है ना पर दान मंतरी मुख्य मंतरी अमेल एम पीज को यह सत करमा ले ना क्योंकि यह सुख है यह नहीं सुख हो कहां से कभी कोई टेंशन जैसे एक परिवार का एक मुख्या पांथ साथ सदस्यों के अरेंजमेंट में कितने टेंशन होती है उसको और एक राजा अपने एक सित्र की परजा का पिता होता है तो उसने जोग विवस्था करनी होती है इतने वेक्तियों की किता सड़क बनवानी है किता सिचाई की विस्था करनी है कहीं बिजली की विस्था करनी है और कहीं फिर पीछे से राजकाज में गड़बडी की चिंताइं सताती रहती है यह तो सांज ने तीन पादा रूपी का जब आख लागे इनकी अर सुट्य उठ दें फेर हुआ है गीगी बंदी रहे यह ता आप जीनर हम ने दिखा है यह तो प्रमात्मा के बताना चाहा है तुम इनन सुख मान रहे हो और कहते हैं बूरा जान चाटत हो रही